हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RBI Office Attendant Result 2021 के बारे में। यहाँ पर दोस्तों आप सभी का यह सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है कि आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस की जो रिज़ल्ट है वो यहाँ पर कब जारी होगी। यानी कि दोस्तों आप कम से कम दिन भर में तीन से चार बार आरबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करते हैं, अपडेट देखते हैं कि कहीं ना कहीं आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस की रिज़ल्ट के बारे में क्या आरबीआई ने कोई गाइडलाइंस जारी किया है या कोई नोटिस जारी किया है या नहीं किया है। इस चीज़ को लेकर आपके मन में कहीं ना कहीं इस चीज़ का जो सवाल बना हुआ है कि आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस की जो रिज़ल्ट है वो कभी भी जारी कर सकती है। यानी कि दोस्तों वह दिन कब है, वो समय कब है, वो वो प्रक्रिया कब है, इसके बारे में ना आपको पता है ना हमें पता है। आरबीआई के गाइडलाइंस के अनुसार आपको ऐसा कोई भी अपडेट नहीं दिया जा रहा है कि जिससे कैंडिडेट पूरी तरह से संतुष्ट रहें कि इस समय आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस की जो रिज़ल्ट है डिक्लेयर कर दी जाएगी। पर यहाँ पर दोस्तों आरबीआई ने आपके साथ एक बहुत बड़ा यहाँ पर जो है अपडेट है जो आप सभी को जानना बहुत ही ज़रूरी है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि आरबीआई की अभी रिसेंटली यहाँ पर तीन एग्ज़ाम कराई गई थी, यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड और साथ ही यहाँ पर ऑफिस अटेंडेंस और यहाँ पर जो रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है नन सीएसजी पोस्ट के लिए यहाँ पर जो है एग्ज़ाम कराई गई थी। यानी कि दोस्तों सिक्योरिटी गार्ड के भी कैंडिडेट इंतजार कर रहे हैं, ऑफिस अटेंडेंस के भी कैंडिडेट इंतजार कर रहे हैं। पर यहाँ पर दोस्तों आप सभी को पता है कि सिक्योरिटी गार्ड की पहले एग्जाम हुई, दूसरे में ऑफिस अटेंडेंस की हुई और यहाँ पर तीसरे में नन सीएसपी की जो है एग्ज़ाम कराई। यहाँ पर देख सकते हैं कि सीएसजी की पोस्ट की यहाँ पर एग्ज़ाम कराई जो यहाँ पर 10 अप्रैल को कराई गई थी। ऑफिस अटेंडेंस की जो एग्ज़ाम कराई गई थी यहाँ पर 9 और 10 को कराई गई थी। पर यहाँ पर ऑफिस अटेंडेंस की रिजल्ट ना जारी कर कर उससे पहले हुई वाली एग्ज़ाम की जो है इन्होंने रिजल्ट जारी कर दिया। क्या आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस की रिजल्ट जारी करना नहीं चाहता है या इसके लिए इन्होंने रिजल्ट नहीं बनाया है या इनकी पूरी जो है आप कह सकते हैं कि रिक्वायरमेंट की पूरी प्रोसेस हुई नहीं है जिसके अंदर आरबीआई अपनी रिजल्ट को यहाँ पर जो है पब्लिश करे। क्या आपकी जून में भी संभावना बन रही है कि आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस की जो रिजल्ट है क्या वो जून में प्रकाशित कर सकता है या नहीं कर सकता है? इस चीज़ को लेकर कैंडिडेट्स के मन में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न है जो आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करने वाला हूं। क्योंकि एक कैंडिडेट ने इसको लेकर आरटीआई फाइल कर दिया था और यहां पर रिसेंटली एक या दो दिन पहले आरटीआई फाइल किया था, जिसमें कि उन्होंने आरबीआई से यह पूछा था कि आरबीआई के तरफ से जो ऑफिस अटेंडेंस की जो यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई थी, जिसकी एग्ज़ाम कराई गई थी, आखिर उसकी रिजल्ट यहाँ पर कब जारी होगी? क्योंकि काफ़ी सारे मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताया गया था कि 5 मई को आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस की रिजल्ट डिक्लेयर कर दी जाएगी, पर यहाँ किसी न किसी टेक्निकल इशू के कारण या रिजल्ट की पूरी प्रोसेस ना होने के कारण आरबीआई ने ऑफिस अटेंडेंस की रिजल्ट 5 मई को जारी नहीं की। लगभग 5 मई को नहीं जारी की, न 6 मई को हुई, न 7 मई को हुई, न 8 मई को हुई। लगभग एक महीना पूरा बीत गया है, पर ऑफिस अटेंडेंस की रिजल्ट क्यों नहीं जारी हुई और उससे पहले की एग्जाम की रिजल्ट यहाँ पर कैसे बनकर तैयार थी और यहाँ पर रिजल्ट जारी कर दिया गया। साथ ही यह सबसे बड़ा सवाल बन रहा है कैंडिडेट्स के मन में। इस चीज़ को लेकर काफ़ी कैंडिडेट और भी आरटीआई फाइल करेंगे, जिसका यहाँ पर जो है आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस को रिक्रूटमेंट बोर्ड को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि अगर कोई कैंडिडेट आरटीआई फाइल करता है तो उसके अकॉर्डिंग चाहे वो जो भी रिक्रूटमेंट बोर्ड हो उनके हिसाब से उनको जवाब देना पड़ता है, चाहे वो जो भी हो, चाहे वो सस्पेंस वाला जवाब हो, चाहे वो क्लियर जवाब हो, उन्हें जवाब देना ही पड़ता है इस चीज़ को लेकर। तो यहाँ पर दोस्तों जो उनके तरफ से जवाब आया कि रिजल्ट जो है वो आपकी अंडर प्रोसेस है, रिजल्ट कभी भी आ सकती है। यानी कि दोस्तों आपकी रिजल्ट अभी भी आ सकती है, कल भी आ सकती है, परसों भी आ सकती है। यानी कि एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि आरबीआई जो रिजल्ट जारी करने की उसकी प्रक्रिया है, जो एग्ज़ाम सबसे पहले होगी उसकी एग्ज़ाम में रिजल्ट देरी होगी, जो उसके बाद होगी उसकी भी देरी होगी, और जो सबसे एग्ज़ाम आगे होगी उसकी रिजल्ट सबसे ही आगे आएगी। यहाँ पर दोस्तों यानी कि तीन एग्ज़ाम भर्तियाँ थी, जिसकी जो पहले थी आपकी सिक्योरिटी गार्ड, ऑफिस अटेंडेंस, और तीसरी थी नन एस जी पोस्ट के लिए। तो यानी कि नन जो सी एस जी की पोस्ट की रिक्रूटमेंट की रिजल्ट आ चुकी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट भी आ चुकी, लगभग तेरह से चौदह कैंडिडेट, तेरह से चौदह दिन दिया गया है इस ईमेल आईडी पर अपने डॉक्यूमेंट उनको सबमिट करने हैं। यानी कि दोस्तों अब जो प्रक्रिया है ऑफिस अटेंडेंस रिजल्ट की है, यानी कि अब आपकी एक हफ्ते के अंदर, यानी कि कंफर्मली तो नहीं कर सकते हैं, न कि ना कि हम रिक्रूटमेंट बोर्ड हैं या आरबीआई के गाइडलाइंस के अनुसार हम आपको बता रहे हैं, पर दोस्तों अब जो लग रहा है, संभावना जो बन रही है आपकी रिजल्ट की, मीडिया रिपोर्ट के अनुसार, सोशल मीडिया रिपोर्ट के अनुसार और साथ ही ग्रुपों के अनुसार जो अपडेट आ रही है वो अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अब जो रिजल्ट की प्रक्रिया है, यानी कि आपके सेकेंड वीक तक, जून के सेकेंड वीक तक यहाँ पर आप 100% कंफर्म हो जाइए कि आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस की रिजल्ट सेकेंड वीक को डिक्लेयर कर दी जाएगी। यह एकदम ऑफिशियली अपडेट है, किसी तरह का फेक नहीं, किसी तरह का टैग नहीं, क्योंकि इसी के रिगार्डिंग मैंने आपको एक वीडियो चार से पाँच दिन पहले दिया था कि पाँच जून को आपकी आरबीआई ऑफिस अटेंडेंस की रिजल्ट आ जाएगी, पर किसी न किसी तरह से या रिक्रूटमेंट बोर्ड की जो आपकी सिलेक्शन मेरिट है वो पूरी तरह से ना अकॉर्डिंग होने के कारण रिजल्ट में देरी हो रही है। पर सेकेंड वीक तक आपकी रिजल्ट आ जाएगी। कार्यालय खुल चुके हैं, लॉकडाउन की प्रक्रिया हट चुकी है, जिसके अंदर अब कार्यालय जो है रिजल्ट की प्रोसेस को जल्द से जल्द पूरा कर रहे हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा वेट और करना है आपको और आपके हाथ में रिजल्ट की यहाँ पर जो है लिस्ट रहेगी। थोड़ा सा वेट और कर लीजिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन लगी हो सही तो लाइक कर दीजिएगा। अगर फिर भी आपको किसी चीज़ का डाउट है, कंफ्यूजन है या वीडियो ना पसंद आए तो डिसलाइक भी जरूर करिएगा और साथ ही कमेंट करके भी बताइएगा कि यह न्यूज़ सही है या फेक है या रियल है। जो भी आपके मन में है इस चीज़ को लेकर कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।